हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सबको पता ही होगा पता क्या फील हो रहा होगा गर्मी होगा तो आज हमें एक ऐसाद ब्रिंग बनाएगा जिसे देखते ही आपको पीने का मन करेगा थोड़ा सा होगा खटा मीठा और थोड़ा सा पीखा तो चलिए बनाते हैं यह पानी भरके इसे दस मिनट के लिए आप साइड में छोड़ दीजिए यह मैंने दो ग्लास ले लिए हैं अब चाहिए हमें पूदीना तो पूदीने के तराश में चलते हैं मेरे बगिये में हरे हरे चमा चम बारिश हो रही है यहां से पूदीना ले ले लेंगे मतलब कि दो दो ग्लास में और फिर हम इसमें एड करेंगे हनी जिहां यह еще healthy भी हम पुद बनाने वाले हैं तो इसमें हम दो चमच के लगमग अनी करेंगे और इस वाले में भी आपको दो चमच पनी एड़ कर देना है अब पुछी अब क्या करेंगे अरे खाई कुछ नहीं करेंगे एक एक नीबू का रस दोनों गलास में मतलब एक गलास में एक नीबू का रस नी चोड़ देना है और अब यह हमारा सबजा जो फूल के हो चुका है फोले नहीं समा रहा है इसमें हम एक चमच सब्जा लेंगे और फिर हम एक ग्लास में डाल देंगे और फिर एक चमच लेके और दूसरे ग्लास में भी हमें डाल देना है यह हरी हरी मिर्चिया जिने आपको बीच में से फार देना है दो हरी मिर्च हमें एक में ग्ला ये चिल्ड पानी भर देना है और थोंगे निकल रहा है देख लिए अब आपको क्या करना है अब हम एक ग्लास लेंगे श्टील का और इसके ऊपर डाल देंगे और उपर से इसी ठुकाई करनी है ग्लास प्लाइसे ठोप देना है और फिर आपको शेक करना है ओए होई देख लिए ऐसे आपको शेक करना है slow motion में दिखा रहा हूँ था कि आपको बहुत मजा आ है आ रहा है न मजा और यह हमारा जो ट्रिंग है बनके तयार है गार्निशिंग के लिए हम क्या करेंगे एक निमू का स्लाइस लेंगे और इस ग्लास पे गुसर देना है यह तोटली दिखावा है आप ऐसे इसे पी सकते हैं आज के लिए बस इतना ही मैं फिर मिलूँ एक नए वीडियो को नए रेसिपी साथ अब तक वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए थैंक यू सो मच पर वाचिंग थैंक यू